हेलो अब्रिवान और आज की वीडियो में जो है हम देखेंगे इंसेक्यूर डिरेक्ट अब्जेक्ट रिफ्रेंस को तो यहां पर मैंने अपनी यहां पर जो है उसका मॉडूल लॉड हो जाएगा तो यहां पर ओवस्पी की लिंक भी हुए अगर आपको ज्यादा पढ़ना इसके बारे में तो आप उस लिंक को क्लिक करके उसके बारे में पढ़ सकते हैं तो यहां पर एक बहुत चोड़ा सा स्मराइज किया हुआ है तो एक बार हम उसको देख लेते हैं तो इसका मतलब क्या है मैं आपको डेमो के साथ बताता हूँ तो यहां पर आप देखेंगे कि सर्च बाइटम कोड और यूज सर्च ऑप्शन ऐसे करके इन्होंने हमें ऑप्शन दिये हुए तो हमारे पास प्रोड़क्ट के आईई हैं 12345 तो मैं जैसे ही टू पर किलिक करता हूं और संबिट करता हूं तो सेकिंड नंबर का प्रोड़क्ट है जो सेकिंड नंबर का आईटम है वो हमें डिस्पले हो जाएगा तो आप क्या कर रहे हैं कि आप जो है यह गिविन फाइव उप्शन को ऑथराइज दें आप इन आची आइटम को एकसेस कर सकते हैं अगर आप यूरल में देखेंगे तो आइटम इस इकल टू जो भी आप चूस कर रहे है वो हो जा रहा है उसकी वैल्यों बट अगर मैं यहां पर आइटम इस इकल टू सिक्स दे दू तो क्या कोई और सा आइटम डेटबेस में होगा जो ही होगी तो उन्होंने सोचा होगा कि जो यूजर है इस जा रही है तो इस से हम क्या कर सकते है कि अज IS जो है यहां निख्त होई है कि यहां happens when the application exposes direct objects to an internal resource ठीक है तो internal resource कहती ही हमारे यह जितने भी item code है description नहीं में यह internal resource थी जो database में safe थी तो इस application ने क्या किया आपको direct object when the application exposes direct object to an internal resource तो यह जो है expose कर रहा है direct object को expose कर रहा है कैसे कि आपने जब 5 दवाया तो आपको आइटम 5 नमर का आगया बट आपने जैसे 6 दवाया तो जो कि unauthorized item unauthorized access था आपको इस item के लिए वो आपने बाइपास कर दिया एक crack कर दिया तो यह जो है indirect object reference vulnerability के लाती है तो अगर कोई चीज मेरित को बताने से छूट गई है तो आप comment section ले लिख सकते हैं और देखने के लिए thank you video like करना नहीं